Hi hello welcome to Diya Krish moms. यहाँ देख सकते हो क्रिश को बहुत ज़्यादा कोल्ड हो गया है और वो बहुत ही चिड़चिड़ा हो गया। बच्चे, आपको पता ही होगा, बच्चे अगर कोल्ड हुआ तो बड़ों को ही कितना चिड़चिड़ा लगता है, तो बच्चे भी बहुत चिड़चिड़ हो जाते हैं और इतने में उनका पाँव हाथ बहुत भी दर्द देता है, वो बोल नहीं पाते हैं। तो यहाँ देख सकते हो मैं विक्स से उसके पाँव के नीचे अच्छे से मसाज कर दे रही हूँ। वो ये अभी चलना फिरना शुरू कर दिया है तो टिकता नहीं है एक जगह। आप देख सकते हो ये पलट जा रहा था बार बार, तो मैं उसे उठा उठा के अच्छे से मसाज कर दे रही थी। तो यहाँ इसके बैक पे देखिए मैं लगा के थोड़ा ज़ोर से ही रगड़ रही थी क्योंकि ताकि उसको अच्छा फील हुआ। तो यहाँ पे आप छाती में भी लगा सकते हैं। और ये जो है, ये देखिए ये चिड़चिड़ हो जा रहा था, वो बोल रहा था मुझे दे दो वो सब, ऐसे कर रहा था। तो उसको मैं गोदी में लेके फिर सुला के फिर छाती में जब लगा रही थी तो वो हंस रहा था, आप देख सकते हो बहुत ही हंस रहा था क्योंकि उसको गुदगुदी हो रही थी। तो ऐसे मसाज कर देने से दिन में दो से तीन बार मसाज कर देंगे तो उनको बहुत रिलैक्स फील होगा। बॉडी पेन्स बहुत होता है, अगर कोल्ड फीवर ये सब रहा तो बॉडी पेन्स बहुत होता है, बड़ों को भी होता है ना, तो छोटे बोल नहीं पाते हैं, तो उनको तीन टाइम की मसाज बहुत ही ज़रूरी है। हल्का फुल्का सही तीन टाइम मसाज कर दीजिएगा। और यहाँ देख सकते हो मैं फिर एक बार पाँव के नीचे कर दे रही हूँ, तो यहाँ इतने में वो उठ रहा है और परे
हो मैं इससे ही क्रिश को मसाज कर रही हूँ क्योंकि क्रिश को बहुत ही ज़्यादा कोल्ड है, ज़्यादा मतलब बहुत ही उसका कफ फॉर्म हो गया है और वो मेडिसिन भी ले रहा है, नोज़ल ड्रॉप भी डाल रहा है। फिर भी मैं विक्स से मसाज कर दी हूँ, जैसे कि थ्रोट हुआ, बैक हुआ और जैसे कि पाँव के नीचे फुट में बच्चों को और छाती में और पीछे की हड्डी रहता है वहाँ पे अच्छे से मसाज कर देने से उनको बहुत ही रिलैक्स लगता है और अच्छे से थोड़ी देर सो जाते हैं। और आप चाहो तो थोड़ा विक्स को खोल के इस तरह नाक के पास उनके और जब इनहेल करते हैं ना तो उससे भी उसको रिलैक्स मिलता है। तो आप एक बार ट्राई करिए, अगर ट्राई नहीं करिए है तो मैं दिया के वक्त भी ये हमेशा यूज़ करती थी, अभी भी यूज़ करती हूँ। मैं इसका कुछ ऐड ये सब नहीं दे रही हूँ, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही अच्छा काम करता है। ओके फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में, till then bye, take care.